हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोगों ने अपने फोन में होट स्पोट को अन कर दिया है फिर भी दोस्तो आपके फोन से वाई फाई कनेक्ट नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो दोस्तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चली दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है आपको ना अपने फोन को एक बार reboot कर लेना है या तो फिर अपने फोन को एक बार switch off करके on करना है उसके बाद यहाँ पर आपको setting को open करना है और फिर यहाँ पर आप logo को जो है search bar में click करना है और यहाँ पर hot spot लिख लेना है और उसको जो है open कर लेना है ओपन करने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पे सबसे पहले यह चेक करना है कि आपने आपके फोन में जो भी बंदा वाइफाई ले रहा है कहीं आपने उसको ब्लॉक तो नहीं कर रहा है कभी-कभी जा होता है कि आप लोग ने उसको ब्लॉक कर दिया होता है और दुबारा से वो जो है आपके फोन में Wi-Fi connect करता है तो यहां पे वो जो है connect नहीं करपाता है तो अगर आपने block किया हुए तो आप लोग connected device में जाईए और यहां पे block list में देखिए कि आपने कहा किस को किस को block किया और वहाँ से आप लोग जो है उसको unblock कर लिजिए और उसके बाद भी आपको problem आता है तो आप लोग यहाँ पे limit of connected device को option आ रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे unlimited पे क्लिक करिए अगर आपने यहाँ पे एक को select करा होगा तो दूस्तों आपके mobile से कोई एक बंदर ही यहाँ पे wifi connect कर पाएगा तो आप लोग उसको unlimited करिए ताकि आपके mobile से unlimited यहाँ पे कोई भी wifi connect कर सके तो यह सारी settings आप लोग यहाँ पे अपने phone में कर लीजिए तो उसके बाद यहाँ पे आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी